Hi everybody, it's me Suman Malik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं caveat के बारे में। ये cpc का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और एक छोटा सा टॉपिक है जो एग्ज़ाम में हमेशा मोस्टली पूछा ही जाता है। तो आप सबको पता ही होगा कि हरियाणा जुडिशरी का नोटिफिकेशन आ चुका है। तो अब इस चैनल पे जितने भी वीडियोस अपलोड किए जाएंगे वो सभी एग्ज़ाम पर्पस से इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स को ही हम कंसीडर करेंगे। तो caveat जो है उनमें से ही एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो चलिए देखते हैं इसके बारे में। Caveat जो है section 148A of CPC में बताया गया है, जो कहता है right to lodge a caveat। अब caveat का मतलब क्या होता है? Caveat का मतलब होता है बी अवेयर, मतलब कोई जानकारी देना किसी को, किसी को कोई सूचना देना। अब कौन होता है, किसको जानकारी देनी होती है? सो caveat, कैविएटर वो होता है जो ये पिटीशन फाइल करता है कोर्ट के अंदर। कैविटी वो होता है जिसके अगेंस्ट ये पिटीशन फाइल की जाती है। अब इसको हम एक एग्जांपल देके समझ लेते हैं। सपोज करिए कि भी आपके खिलाफ कोई सूट या पिटीशन फाइल होने वाली है किसी पर्टिकुलर इशू या आपके जो पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन पड़ता है उसमें आपके खिलाफ कोई सूट या पिटीशन फाइल होने वाली है और आपको डर है कि कहीं जो कोर्ट जो है आपको एक्सपार्टे करके कोई डिक्री आपके अगेंस्ट ऑर्डर ना कर दे। एक्सपार्टे होता है जब दूसरी पार्टी को सुने बिना कोर्ट जो है कोई डिक्री या ऑर्डर पास कर देती है, वो एक्सपार्टे होता है। तो अगर आपको ऐसे लगता है कि कोई सूट या पिटीशन जो है आपके अगेंस्ट फाइल होने वाली है पर्टिकुलर जुरिस्डिक्शन वाले कोर्ट के अंदर और कोर्ट आपको एक्सपार्टे करके आपके अगेंस्ट कोई ऐसी डिक्री या ऑर्डर पास ना कर दे, तो उसके लिए आप caveat petition फाइल करते हैं उस कोर्ट के अंदर। अब इसमें ध्यान रखिएगा जो इशू है वो एक पर्टिकुलर इशू होना चाहिए और जुरिस्डिक्शन जो आपकी कोर्ट की जो जुरिस्डिक्शन आती है उसी के अंदर आप फाइल करेंगे। ऐसे नहीं कि आपका जो आपकी जो कोर्ट लगती है उसमें कोई भी इशू अगर रेज होता है आपके अगेंस्ट, कोई भी सूट फाइल होता है, वो सब पे नहीं अप्लाई हो जाएगा ऑटोमेटिकली। आपको ध्यान रखना होगा किस मैटर से रिलेटेड आप वहाँ पर ये पिटीशन फाइल कर रहे हैं, राइट। अब कोई आ, हो सकता है कि दूसरी पार्टी जो पिटिशनर है वो कोई अर्जेंसी दिखा के या फिर ऐसा दिखा कर के भी आप जो है सूट को अफेक्ट करेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में कहीं आपके अगेंस्ट कोई डिक्री ना पास करवा ले, तो आप एक caveat petition फाइल करते हैं कोर्ट के अंदर कि भी कोई भी अगर ऐसा मैटर कोर्ट के सामने आता है तो वो आपको इन्फॉर्म करेगा, इन्फॉर्म करेगा, फिर आप कोर्ट के सामने पेश होंगे, आपको एक्सपार्टे करके कोई भी डिक्री पास नहीं की जाएगी। ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल था caveat का। Section 148A का क्लोज 1 ये कहता है an application is expected to be made और हैज़ बीन मेड, मतलब कि भी आपको लगता है कि आपके खिलाफ कोई एप्लीकेशन कोर्ट में फाइल होने वाली है या फिर फाइल हो चुकी है, हो चुकी है इट मीन्स कि भी प्रोसीडिंग चल रही है। तो प्रोसीडिंग के दौरान भी ऐसा होता है कि भी जो प्लेंटिफ पिटिशनर है जो वो अर्जेंसी दिखाकर आपके अगेंस्ट कोई डिक्री पास करवा लेता है तो उस सिचुएशन में भी कोर्ट आपको आ, आपकी बात सुने बिना आपके अगेंस्ट डिक्री ना पास करे, इसलिए भी caveat petition का इस्तेमाल होता है। अब ये जो caveat petition ये प्रिकॉशनरी इन नेचर है, मतलब कि भी एक सावधानी की तरह इसे आप इस्तेमाल करते हैं, प्रिकॉशनरी इन नेचर होता है ये। सो, इसका ड्यूरेशन क्या होता है? ड्यूरेशन होता है 90 डेज। इस पे क्वेश्चंस पूछा जाता है कि भी इसका टाइम पीरियड कितना होता है, तो ये 90 डेज तब से होता है जब आप ये एप्लीकेशन फाइल करते हैं, तब से लेकर 90 डेज तक इसका इफेक्ट रहता है। तो सपोज करिए कि इन 90 डेज़ के दौरान कोर्ट ने आपके अगेंस्ट कोई डिक्री नहीं पास की या फिर कोई भी एक एप्लीकेशन या पिटीशन नहीं आई है आपके अगेंस्ट, तो 90 डेज़ के बाद ये ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएगा। फिर अगर आप दोबारा से इस तरह का जानकारी चाहते हैं कि भी आपके खिलाफ कोई ऐसी पिटीशन तो नहीं फाइल होने वाली, तो आपको फिर से caveat petition कोर्ट में फाइल करनी पड़ेगी विद द कोर्ट फीस। फिर अब कौन इस पिटीशन को फाइल कर सकता है? ऑफ कोर्स जो पर्सन जिसको इस तरह की जानकारी चाहिए वो तो कर ही सकता है, साथ ही साथ अगर उस इशू पे कोई डिक्री या ऑर्डर पास होता है और किसी पर्सन का इंटरेस्ट अगर इफेक्ट होता है तो वो पर्सन भी caveat petition फाइल कर सकता है। लेकिन उस मैटर से जो टोटली अनअवेयर है, स्ट्रेंजर है, जिसका कोई भी इंटरेस्ट इफेक्ट नहीं होता, वो पर्सन नहीं कर सकता है। तो बेसिकली आपका इंटरेस्ट जो है वो इफेक्ट होना चाहिए, वही पर्सन जो है caveat petition फाइल कर सकता है। Section 148A का क्लोज 2, 3 एंड 4 जो है वो कैविएटर के राइट्स एंड ड्यूटीज़ बताता है। और जनरली जो है caveat petition जो है ये टेम्प्रेरी इंजंक्शंस के अगेंस्ट फाइल किया जाता है, क्योंकि कोर्ट जब पिटिशनर को टेम्प्रेरी रिलीफ देना चाहता है तो वो डिक्री पास करता है, तो जनरली जो है टेम्प्रेरी इंजंक्शंस के अगेंस्ट ही फाइल होता है। बट अगर किसी ने caveat petition फाइल करी है तो ज़रूरी नहीं है कि कोर्ट को उसके हिसाब से ही चलना पड़े। कोर्ट की section 151 ऑफ द cpc में inherent power of the court है, जहां पर उसके पास पावर ये होती है कि भी अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि for the ends of the justice decree pass की जानी चाहिए और डिफेंडेंट को जो है एक्स पार्टे कर देना चाहिए, तब वो इस तरह के डिक्री या ऑर्डर जो है पास कर सकते हैं डिफेंडेंट के अगेंस्ट। नेक्स्ट इज अब caveat कहाँ कहाँ फाइल होती है? जनरली ये सिविल सूट्स में ही फाइल होती है। सो, सूट्स में, अपील में और अदर प्रोसीडिंग्स के अंदर आप caveat petition फाइल कर सकते हैं। जब caveat petition फाइल होती है और डिफेंडेंट के अगेंस्ट जो है कोई पिटीशन आती है तो कोर्ट जो है वो कैविएटर को जो है एक नोटिस सेंड करता है। वो जो नोटिस होता है वो कैविएटर के एक्सपेंसेस पे ही होता है, और वो नोटिस सेंड करने के बाद भी अगर कैविएटर जो है, जो सेकंड पार्टी है, डिफेंडेंट है, वो नहीं प्रेजेंट होता है तो कोर्ट जो है वो इंटरिम रिलीफ पास कर देती है उसे एक्स पार्टे करके, मतलब उसको एक एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड दिया जाता है प्रेजेंट होने का, लेकिन अगर वो नहीं आता है तब कोर्ट पिटिशनर के फेवर में इंटरिम रिलीफ पास कर सकता है।